सत श्री अकाल, मेरा नाम गुरप्रीत सिंह। आप सभी का अपने चैनल Agriculture Technical GURU में बहुत बहुत स्वागत करता हूं भाइयों। आज मैं आपको बताने वाला हूं ये जो वैरायटी के बारे में। भाइयों बहुत अच्छी वैरायटी है, इसकी जो दूसरे साल की भी फसल कटिंग होती है बहुत अच्छी ग्रोथ करती है भाइयों। ये वैरायटी है बयासी बहत्तर। किसान भाई ये वजन, हाइट और इसकी मोटाई भी होती है और लंबा भी गन्ना होता है। और इसकी आप देख सकते हैं कि जो एक किले थे उसके अंदर देख सकते हैं कितने किले निकले हुए हैं, अभी निकल भी रहे हैं। मैं दिखा रहा हूं आप लोगों को, ये बहुत ही अच्छी वैरायटी है भाइयों। अगर आप लोग भी इसको लगाएं तो अच्छा बेनिफिट मिलेगा। और इसका जो ये वज़न है ये काफ़ी होता है और इसकी जो दूसरे साल की ना बहुत अच्छी होती है भाइयों, आप लोग देख सकते हैं। अभी मैंने इसमें क्या किया था भाइयों, जो मैंने बताया आप लोगों को, मैंने एक बार सिर्फ इसमें एसएसबी जिसको सिंगल सुपर फास्फेट बोलते हैं और नाइट्रोजन एक बार लगाई और एनपीके का मैंने इसका प्रयोग किया जो आती है उन्नीस उन्नीस। बस दो चीज़ें लगाई हैं और दो पानी लगाए हैं भाइयों। अभी क्या है बयासी बहत्तर जो है भाइयों, मैं तीन से चार साल हो गए मुझको बयासी बहत्तर के बारे में। आप देख सकते हैं बहुत अच्छी वैरायटी है। अभी क्या इसमें एक ख़ास बात और भी है भाइयों ना, इसका किसी भी जंगली जानवरों का या सूअर का अगर कह लें तो बहुत ही कम नुकसान है। और इसकी ख़ास बात ये भी है, जिस प्रकार से अगर जो इसकी यील्ड है वो भी अच्छी है। जो मैंने इसकी कटिंग करवाई थी भाइयों, बहुत ही लास्ट में इसकी कटिंग हुई थी, जो आपके सामने है। हाइट भी काफ़ी हो चुकी, ग्रोथ भी काफ़ी है। ये बिल्कुल मैंने लास्ट में अगर मान के चलिए अट्ठारह, सत्ताईस, सॉरी, ये मैंने सत्ताईस, अट्ठाईस, अट्ठाईस मार्च की कटिंग है, लास्ट बिल्कुल कटिंग हुई थी भाइयों। और जो आप देख पा रहे हैं, अब भी आप देख सकते हैं कहीं गैपिंग नहीं है। ये जो मैंने इसकी जब बुआई की थी तो एक फुट की दूरी पे मैंने बड्स डाले थे, एक फुट की दूरी पे। तो अगर आप लोग भी इसकी अगर बुआई करें अपने क्षेत्र या एरिया में पूछ के आने वाले सेशन में, तो बहुत ही अच्छी है। और इसका एक ख़ास बात ये भी है, इसमें किसी प्रकार का रोग भी नहीं लगता है भाइयों।
यानी कि रोग रहित कह लें, किसी प्रकार का रोग नहीं, टॉप बोरर का भी रोग नहीं लगता है इसके ऊपर। और इसकी हाइट अगर कहें तो हाइट भी काफ़ी हो जाती है और ये वज़न भी काफ़ी होता है भाइयों। सबसे महत्वपूर्ण बात ये होती है भाइयों, अगर हमारी दूसरे साल की पेड़ी हो जाए ना तो मान के चलिए बहुत अच्छी फसल है। कई हमारी वैरायटियाँ हैं भाइयों जो दूसरे साल की जो होती है ना पेड़ी जिसको बोलते हैं मोड्डा, वो मतलब बहुत कम होती है, लेकिन इसमें ऐसी बात नहीं है भाइयों बयासी बहत्तर में। तो आप लोग देख सकते हैं पूरा फ्लॉट भर चुका है बहुत अच्छे तरीके से। आपको मैं पूरा घुमा घुमा के दिखा रहा हूँ भाइयों। और बहुत ही लास्ट में मैंने इसकी कटिंग की थी, उस हिसाब से अगर देखें तो बहुत अच्छा, सिर्फ दो पानी मैंने दिए थे इसके अंदर। और भाइयों मेरे प्रजेंट टाइम में मेरे पास इस समय सात से आठ बिल्कुल नई प्रजातियां हैं, जो सारी अगेती अर्ली जिसको कहते हैं वो आती हैं। और कुछ मैं इस बार फिर चार वैरायटियाँ नई लेके आया था अपनी जो चीनी बिजनौर की धामपुर चीनी मिल है। अगर आप लोग वहाँ से संपर्क करेंगे तो आप लोगों को वहाँ से वैरायटियाँ अवेलेबल हो जाएंगी। धामपुर चीनी मिल से लेके आया था तो मैं हर बार तीन से चार वैरायटियाँ नई लेके आता हूँ। और जो यील्ड उत्पादन क्षमता बहुत अच्छी होती है, ग्रोथ अच्छी करती हैं भाइयों। कुछ वैरायटियाँ ऐसी होती हैं भाइयों जो बहुत ही ज़्यादा उसकी हम देखभाल करते हैं, फिर भी जब उसका उत्पादन नहीं मिल पाता है तो बहुत ही परेशानी का एक सबब होता है किसान भाइयों के लिए। अगर आप लोग मेरे चैनल से जुड़े हुए हैं तो भाइयों आप लोगों का उत्पादन जो है मैं बिल्कुल बढ़ाऊंगा, मैं पूरी कोशिश करूंगा आप लोगों का भी उत्पादन बढ़े। जैसे कि मेरी कॉल पे बात होती है कई किसान भाइयों से, जो यील्ड है दो से ढाई सौ क्विंटल तीन सौ क्विंटल तक प्राप्त होती है, तो इस अगर बजट में देखा जाए तो बहुत ही कम है भाइयों गन्ने की खेती से। तो ऐसा कुछ भी नहीं है भाइयों, मेरी उपज तो मैं ऑलरेडी बता ही चुका हूँ, सात सौ आठ सौ क्विंटल एक एकड़ की आती है, जो मैं विजेता भी रह चुका हूँ, आप लोगों को मालूम भी होगा, मैंने वीडियो भी डाल रखा है। 2016 का उत्पादन मैंने जो किया था वो मेरा यूपी से मैं फर्स्ट आया था, पहले नंबर पे था गन्ना उत्पादन में। तो सरकार की तरफ से और चीनी मिल की तरफ से मुझको पुरस्कार से सम्मानित भी किया गया था। तो मैंने कहा क्यों ना सोचूं, मैंने सोचा कि अपने जो अनुभव हैं मैं और भी किसान भाइयों तक शेयर करूं, जो मैं करता हूं अपनी खेती में तो मैं बताने की कोशिश करूं। तो जितने भी मेरे भाई हैं गन्ना उत्पादन जो करते हैं तो उनको मैं वीडियो के बारे में बताता रहता हूं वीडियो अपलोड करके। तो आने वाले समय में भाइयों अभी बहुत ही कार्य बाकी हैं गन्ने के अंदर, अभी बंधाई भी करना है, अभी तो वो लेट है। हम मैं दो बंधाई करवाता हूँ तभी गन्ना रुक पाता है भाइयों। सिंगल बंधाई में मेरा गन्ना गिरने का डर रहता है, जिससे कि मेरी हाइट है वो बहुत काफ़ी हो जाती है गन्ने की।
तो भाइयों, अगर आप चैनल से जुड़ते हैं तो नई वैरायटियों के बारे में बताऊंगा, क्या कार्य करने हैं जिससे उत्पादन आप लोगों का भी अच्छा हो, खरपतवार कैसे नष्ट करने हैं, सारी मैं इसके अंदर जानकारियाँ देता रहता हूँ वीडियो के अंदर। तो एक लाइक बनता है, बिना लाइक के मत जाइएगा। और अगर सवाल है तो कमेंट करें, जवाब दिया जाएगा। नई वैरायटियों के बारे में पूछना चाहते हैं, कैसे कहाँ मिलती हैं, सारी जानकारी दी जाएगी आप लोगों को अच्छे तरीके से। तो भाइयों, अगर आप कॉल पे भी बात करना चाहते हैं तो मेरी कॉल पे भी बात हो जाती है। आज के लिए इतना था, छोटा सा वीडियो था। जय हिंद सभी भाइयों को मेरी तरफ से।